हेलो एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप आए हैं Taramadhu Diaries पर। तो फ्रेंड्स, मेरे कुछ होम बेकर्स और कुछ जो बिगिनर्स हैं वो अक्सर एक चीज में कंफ्यूज में रहते हैं। जब भी वो ड्रिपिंग वाला केक बनाते हैं या tiger print उन्हें बनाना है या ganache वाला केक बनाना है जिसमें पेंटिंग भी होती है वो केक बनाना है, किसी फ़ोटो जो एडिबल फ़ोटो प्रिंट होता है उसको अपने केक पर लगाना है तो वो केक बनाना है, या फिर कोई ऐसी केक कार्विंग वाला केक बनाना है, gel कार्विंग वाला केक बनाना है, ड्रिप्स वाला, ganache वाला, ऐसे केक्स बनाने हैं। थोड़ा नीचे कर देती हूँ, उसमें बहुत कंफ्यूजन रहता है। तो आज इस वीडियो में आपके सारे कंफ्यूजन दूर होने वाले हैं। कैसे, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मार्केट में एक प्रोडक्ट मिलता है, आज कुछ कैमरा ठीक ही नहीं हो रहा है। मार्केट में ये वाला प्रोडक्ट आपने देखा होगा, इसके ऊपर लिखा है ब्लॉसम ग्लेजिंग gel. आपको मिरर इमेज में इसका अपोजिट पिक्चर दिख रहा होगा, बट आप इसके चित्र से अंदाजा लगा सकते हैं। इस पर लिखा है ग्लेजिंग gel. ये क्या होता है? ये न्यूट्रल gel, ग्लेजिंग gel एक ही चीज होती है। वनीला कोल्ड, जहाँ पर कोल्ड वर्ड आ गया वो चीज दूसरी होती है, जो अभी मैं आपको बताऊँगी। बट ये जो ग्लेजिंग gel है, न्यूट्रल gel है, ये एक ही चीज होती है। अब बारी आती है इसी से रिलेटेड एक और चीज की, केक gel की। बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं कि मैम मैं केक gel डाल दूँ, तो देखिए केक gel मतलब केक के बैटर में जो gel डलता है केक के स्पॉन्ज को बढ़िया बनाने के लिए एज अ केक इम्प्रूवर, वो होता है केक gel. और डेकोरेशन में केक gel का कोई काम नहीं होता। इससे आपका केक और भी ज्यादा सॉफ्ट स्पॉन्जी बनेगा। ये एक तरीके का इमल्सीफायर प्रिजर्वेटिव होता है जो कि केक को और भी अच्छा राइज कर देता है। और ये वेजिटेरियन प्रोडक्ट होता है और इस पर ग्रीन सिग्नल भी है, मतलब साइन भी है। तो इसे हम अपने केक के बैटर में डालते हैं और कैसे इसे यूज करना है वो डिटेल अगर आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कीजिएगा। How to make cake sponge bakery style using cake gel, आपको वीडियो मिलेगी, आप उसे देख सकते हैं। तो ये केक gel है जो कि केक बनाने में, मतलब स्पॉन्ज, जो केक का स्पॉन्ज होता है उसको अच्छा राइस फूला हुआ बनाने में, जालीदार बनाने में हेल्प करता है। तो ये टोटली एक दूसरी चीज है। वहीं पर न्यूट्रल gel, ग्लेजिंग gel, ये एक चीज होती है जो कि अगर आप टेक्सचर देखें तो ट्रांसपेरेंट होती है, यानी कि जैसे एलोवेरा gel आता है बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होती है। मेरे पास पहले ये ब्लॉसम का ग्लेजिंग gel था, ये एक केजी की पैकिंग में और दो केजी या पांच केजी की पैकिंग में आता है और इससे कम की पैकिंग में ये नहीं आता। और अब आप ये सोचे कि भाई मेरे पास तो कोई एक दो ही केक आते हैं और ये एक एक डेढ़ टेबल स्पून ही लगता है, मेरा तो काफी वेस्ट होगा, बट इसकी स्मॉल पैकिंग नहीं आती। अगर आपको थोड़ा चाहिए तो उसकी एक डिटेल रेसिपी मैंने अपने चैनल तारा मधु की रसोई पर डाली हुई है। कॉर्नफ्लावर, पानी और चीनी की मदद से आप इसे घर पर बना सकते हैं, बट स्टोर नहीं कर सकते क्योंकि कॉर्नफ्लावर है, फ्रिज में रखने के बाद वो थोड़ा जम जाता है, तो आपको रीहीट करके दोबारा उसको उस कंसिस्टेंसी में लाना होगा। तो बेटर है आप हर बार नया बना लें, बहुत झटपट बन जाता है लगभग दो मिनट के अंदर। तो अगर थोड़ी क्वांटिटी में काम करना है, केक को कवर करना है, ड्रिप्स बनानी है, तो आप मेरी वो रेसिपी ले सकते हैं। साइड में आप उसका एक छोटा सा क्लिप देख सकते हैं।
और केक के ऑर्डर बहुत आते हैं, होम बेकर है, रोज़ाना तो आप बना नहीं सकेंगे क्योंकि टाइम जाता है, तो आप ये एक केजी वाला ब्लॉसम का न्यूट्रल जेल ले सकते हैं। बट मैं जैसा बोल रही हूँ, मेरे पास ड्रिप्स के केक, कार्विंग केक बहुत आते रहते हैं, तो मैं जब मार्केट गई तो मुझे ये रिचेस का नगल न्यूट्रल जेल मिला। ग्लेजिंग जेल, न्यूट्रल जेल, ये सब एक ही चीज होती है। केक जेल अलग चीज होती है, न्यूट्रल जेल, ग्लेजिंग जेल जिन पर भी लिखा है या ग्लेज लिखा है वो एक ही चीज होती है। मैं इसको खोल करके भी आपको दिखा देती हूँ ये कैसा होता है। ये देखिए, एकदम ट्रांसपेरेंट होता है। आ, स्पून से आपको थोड़ा दिखा देती हूँ कैसा इसका टेक्सचर होता है। ये देखिए, इस तरीके का इसका टेक्सचर होता है, एकदम ट्रांसपेरेंट। ये देखिए, एकदम ट्रांसपेरेंट होता है। अभी आपको दिख रहा होगा इसमें क्लॉट्स बने हुए हैं, क्योंकि है तो ये एक चीनी की चाशनी, तो जब हमें यूज करना होता है हम क्या करते हैं, कटोरी में निकालते हैं बाउल में और चम्मच से ऐसे फेंटते हैं। अगर गाढ़ा है तो हल्का सा पानी डाल दीजिए, एक ड्रॉप ज्यादा से ज्यादा, और फिर उससे अपना काम कीजिए, तो ये फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में आ जाता है। और इसको कभी भी फ्रिज में स्टोर ना करें, रूम टेम्परेचर भी रखे रहें। मेरा ये रूम है, मैं यहीं पर इसको रखती हूँ और आराम से मेरा काम चलता है। तो फ्रिज में रखने की ऐसी कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि इसके अंदर पहले से ही ऐसे प्रिजर्वेटिव होते हैं कि ये जमता नहीं है। तो ये न्यूट्रल जेल में आप कलर डालिए, ये उसी कलर का हो जाएगा। ट्रांसपेरेंट होता है तो जब कोई चीज कलर डालते हैं तो बहुत शाइनी बनती है। इस न्यूट्रल जेल से आप केक के ऊपर ड्रिप्स बना सकते हैं, पूरे केक को कवर कर सकते हैं स्क्रैपर की मदद से, या फिर कलरफुल न्यूट्रल जेल बनाकर पाइपिंग बैग में राइटिंग का काम कर सकते हैं और पूरे केक पर डाल करके कार्विंग वाला काम कर सकते हैं। इस तरीके के काम ये न्यूट्रल जेल करता है। अब एक और चीज आती है फ्रेंड्स, ये देखिए, इस पर लिखा है नगल व्हाइट ग्लेज कोल्ड ग्लेज। अब कहने को तो इसमें कोई फर्क नहीं है इन डब्बों में, लेकिन बस कोल्ड ग्लेज जहाँ नाम आ गया, इस पर लिखा है व्हाइट, इसके ऊपर व्हाइट लिखा है, तो मैं ये समझ जाऊँगी कि व्हाइट है मतलब ये दूधिया वाला ग्लेज है। इसको भी आप ड्रिप्स में यूज कर सकते हैं। इसमें कलर डालेंगे तो एक अलग शेड आएगी, जैसे दूध में आप कोई कलर डालेंगे तो एक अलग शेड आएगी, और ट्रांसपेरेंट में डालेंगे तो अलग शेड आएगी। तो इससे रिलेटेड एक केक मैंने शेयर किया है तारा मधु की रसोई पर, आप देख सकते हैं। और इसका क्या यूज है, जैसा मैंने बताया ड्रिप्स बना सकते हैं, गनाश बना सकते हैं, इससे भी केक कवर कर सकते हैं। और सबसे अच्छा इसका यूज है tiger print का। साइड में आप उसकी फोटो देख सकते हैं। स्पेचुला पर हम लोग ये लेते हैं कलर के साथ और गनाश के ऊपर डाल देते हैं और बहुत सुंदर आपका ये tiger print बन करके रेडी हो जाता है। बट ये भी फ्रेंड्स बहुत कम क्वांटिटी में यूज होता है, बट मेरे पास भी कम ऑर्डर आते हैं इसके, बट क्या करें मजबूरी है, ये एक केजी से नीचे की पैकिंग में नहीं मिलता है। और इसको बनाने का मेथड मैंने ट्राई किया, मुझसे नहीं बना। न्यूट्रल जेल मैंने बना लिया बट ये नहीं बना। जब कभी बना तो आपके साथ उसकी भी रेसिपी शेयर करूंगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये न्यूट्रल जेल होता है।
ये white vanilla cold glaze gel होता है और ये होता है केक जेल। तीनों के यूज़ जो है प्रॉपर कहाँ होते हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं। और ये खाली डब्बा मैं आपको दिखा देती हूँ, ये ट्रोपोलाइट का है, ये भी व्हाइट लिखा था, ये मैं ग्लेजी लाई थी बट मेरा खत्म हो गया था क्योंकि मुझे तो रोजाना वीडियोस बनाने होते हैं और ये मेरा एक डेढ़ साल पुराना था। इनकी शेल्फ लाइफ भी तीन चार साल होती है, आराम से ये काम करते हैं। तो फिर जब मेरा खत्म हुआ तो मुझे फिर से एक केजी का ही लाना पड़ा क्योंकि इससे नीचे का तो आता नहीं है। और इसी के साथ फ्रेंड्स हमारे केक के डेकोरेशन, मतलब केक के आइसिंग में, सॉरी डेकोरेशन में नहीं, आइसिंग के अंदर उसको टेस्टी बनाने के लिए मार्केट में फिलिंग्स भी आती है। ये चेरी की फिलिंग का बॉक्स है, ये थोड़ा कॉस्टली आता है, इस पे 475 लिखा है, 450 में मिल जाएगा। और ये है पाइनएप्पल की फिलिंग और इस पर लिखा हुआ है 375, 350 में आपको मिल जाएगी। बट 50 रुपीज में भी आप इसे आधा लीटर, आधा किलो बना सकते हैं। और उसकी डिटेल रेसिपी आप मेरे तारा मधु की रसोई पर देखिए। मैं यहाँ गुवाहाटी आसाम में रहती हूँ, यहाँ पाइनएप्पल खूब आते हैं। पचास रुपए का मुझे अभी मिला था, अभी सीजन में तो और भी सस्ते होंगे, बट मुझे आपके साथ ये रेसिपी शेयर करनी थी तो मैं पचास रुपए में ले आई। अब जैसे बीस तीस का आएगा फटाफट से एक दो केजी में बनाकर स्टोर करने वाली हूँ। तो करेक्ट मेथड आप वहां देखिएगा। साथ ही चॉकलेट केक्स के अंदर इस तरीके की हेजलनट वाली फीलिंग्स आती हैं, गनाश से तो आप दे ही सकते हैं, बट ये भी बहुत टेस्टी लगता है, तो आप ये ट्राई कीजिए। और जो सबसे हमारी बेसिक चीज है अभी वहां रखिए दिखाती हूँ, क्रश, वो आप यूज कर सकते हैं। और मैंने अपने पाइनएप्पल फिलिंग वाले वीडियो में ये दोनों बनाने सिखाए हैं, तो आप बना सकते हैं। ये थोड़े सस्ते मिलते हैं, फिलिंग थोड़ी महंगी आती है। मेरे पास चेरी ब्लू ब्लूबेरी दिखाती हूँ आपको, ये रही ब्लूबेरी, चेरी और पाइनएप्पल की तीन फिलिंग के बॉक्स हैं। अभी मार्केट में मालास कंपनी के तीन फिलिंग ही आ रही हैं। और अगर आप इसकी अंदर से देखेंगे ना कैसे ये देते हैं, तो इस तरीके से, ये देखिए स्पून भी रखा हुआ है, बहुत अच्छी खुशबू आती है। इसमें चेरी के चंक्स होते हैं, मतलब केक का टेस्ट डबल हो जाता है। तो ये भी बहुत टेस्टी लगती है जब केक में जाती है। तो तीन फिलिंग आती है मार्केट में, मैं तीनों ही लेकर आ गई क्योंकि हमें तो भैया अपने केक के टेस्ट को बढ़ाना अच्छा होता है। और क्रशेज होते हैं, मेरे पास बहुत सारे क्रशेज हैं, सब मेरे रूम में रखे हुए हैं। जिस भी फ्लेवर का केक बनाना है आप बना सकते हैं। न्यूट्रल जेल हो गया जिससे आप जेल केक, कार्विंग केक बना सकते हैं। ग्लेज हो गया जिससे कि आप ड्रिप्स भी बना सकते हैं या फिर tiger print में वो काम देता है। तो ये था आज का video, gel cake gel, neutral gel, cold glaze और क्रशेज और फिलिंग को लेकर के। I hope आपको समझ में आया होगा। और अब इनसे रिलेटेड कोई भी डाउट आपके दूर, मतलब मैंने दूर कर दिए होंगे, नहीं हो पाए हैं तो कमेंट में जरूर लिख करके पूछेगा। मुझे थोड़ा लेट होता है फ्रेंड्स, क्योंकि घर में बच्चे भी हैं, एग्जाम्स आ रहे हैं, केक के काम होते हैं, दो दो चैनल पे काम होते हैं, एडिटिंग, थंबनेल, बहुत काम हो जाता है। तो जैसे भी हाथ लगता है करती हूँ जवाब। और इस तरीके से फ्रेंड्स ये वीडियो मैंने आपके लिए बनाया था ताकि आपको कुछ मैं जानकारी दे सकूं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हम फिर मिलेंगे कल एक बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में ला रही हूँ, उसे जरूर देखिएगा बिना स्किप किए। चलिए बाय बाय, टेक केयर।